Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा engine oil filter का फंक्शन क्या है, इसका इंपॉर्टेंस क्या है, इसे टाइम से चेंज करना क्यों जरूरी होता है और engine oil filter को कितने किलोमीटर में चेंज कर देना चाहिए या कब चेंज कर देना चाहिए, इसी के बारे में आपको आगे इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। अब फ्रेंड्स देखिए, मैं आपको बहुत आसान लफ्जों में बहुत आसान तरीके से समझाता हूँ। देखिए, हम अपनी गाड़ियों में जो engine oil डालते हैं, जिसे बहुत से लोग मोबिल कहते हैं, तो बेसिकली engine oil का काम यही होता है कि इंजन के जितने भी मूविंग पार्ट्स वगैरह है उन पार्ट्स को engine oil फ्रिक्शन यानी कि घर्षण से बचाता है, वेयर एंड टेयर यानी कि घिसने से बचाता है। इन पार्ट्स में जो भी गंदगी वगैरह हो गई है उन्हें engine oil क्लीन करता है। साथ ही engine oil इंजन के जितने भी पार्ट्स हैं उन्हें ठंडा करने के भी काम में आता है। अभी जो engine oil होता है जो अपने सारे फंक्शन इन सारे कामों को करता है, उससे ये होता है कि जो engine oil है उसमें गंदगी जमा होने लगती है, engine oil गंदा होने लगता है, engine oil में डस्ट डेब्रीज जितने वगैरह हो गई वो सब आ जाती है। मेटल के जो पार्ट्स के जो कण होते हैं, जो कॉन्टिमिनेंट्स वगैरह होते हैं, वो भी engine oil में ही जमा हो जाता है। अब अगर आप ये चाहते हो कि आपकी गाड़ी का जो इंजन है वो सही से काम करते रहे, इंजन का लाइफ बेहतर हो और engine oil अपने फंक्शन को सही से परफॉर्म करते रहे, इसलिए ये बहुत जरूरी होता है कि engine oil में जो गंदगी आ गई है उस गंदगी को जल्द से जल्द साफ कर दिया जाए, उसे क्लीन कर दिया जाए। और इसके लिए ही engine oil filter को गाड़ियों में दिया जाता है, क्योंकि जो engine oil filter होता है वो इंजन की सारी गंदगी को फिल्टर कर देता है और engine oil को क्लीन कर देता है, जिससे कि engine oil बेहतर से काम कर पाता है। तो बेसिकली फंक्शन तो यही हो गया। अब बात करें कि इसे कब चेंज कराना चाहिए, तो मैं आपको बता दूं कि बेसिकली दो कंडीशन है। पहला कंडीशन की बात करें तो मोस्टली जितनी भी ऑटोमोबाइल कंपनीज है वो रिकमेंड करते हैं, और मैं भी आपको यही रिकमेंड करूंगा कि जब भी आप अपनी गाड़ी के engine oil को चेंज कराते हो, खास करके Bike की मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ, तो engine oil को चेंज करते वक्त ही आपको engine oil filter को भी चेंज कर देना चाहिए, ये ज़्यादा बेहतर होता है। अब चाहे आप तीन हज़ार में चेंज कराते हो engine oil को या चार हज़ार में या साढ़े चार हज़ार में, उसी वक्त आपको engine oil filter को भी चेंज कर दोगे तो वो इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन है वो ज़्यादा बेहतर हो जाता है। आप कंडीशन टू की बात करें तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि बहुत से लोगों के दिमाग में यही डाउट आएगा कि अगर हम लोग engine oil को सिर्फ चेंज करा लेते हैं और engine oil filter को चेंज नहीं कराते हैं तो क्या नुकसान होगा। मैं आपको बताऊंगा कि जो आपका जो फ्रेश आपने engine oil डाला है वो बहुत लंबे समय तक अपने सारे फंक्शन को सही से परफॉर्म नहीं कर पाएगा, क्योंकि उसके अंदर में जो भी गंदगी आ गई है वो सही से जो पुराना engine oil filter है वो क्लीन नहीं कर पाएगा। क्योंकि जो engine oil filter होता है उसका बाकी के जितने भी पीरियोडिक मेंटेनेंस पार्ट्स हैं उसके तरह ही एक फिक्स्ड लाइफ होता है, एक सही टाइम पीरियड होता है जहां तक वो सही से काम कर पाता है।
बेस्ट यही होता है इसलिए कि engine oil के साथ आपको engine oil filter को भी जरूर से चेंज कर देना चाहिए। तो फ्रेंड्स, एक ऐसा पीरियोडिक मेंटेनेंस का पार्ट था जिसके ऊपर हम बहुत ज़्यादा कभी बातें नहीं होती है, क्योंकि engine oil वगैरह हो गया, एयर filter हो गया, स्पार्क प्लग हो गया, इनके बारे तो अक्सर बातें होती है, लेकिन जो engine oil filter होता है उसे बहुत ही कम लोग ध्यान देते हैं। उम्मीद है कि आज के इस वीडियो से आप engine oil filter क्या होता है, क्यों चेंज करना चाहिए, कब चेंज करना चाहिए, ये सब अच्छी तरह से समझ गए होंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पे नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.